Hello friends, happy Valentine week. Well, इन दिनों प्यार का मौसम चल रहा है। Love is in the air. ऐसा क्यों होता है कि जब हम अपने प्रेमी या प्रेमिका को ठीक अपनी आंखों के सामने देखते हैं तो दिल की धड़कनें तेज हो जाती है? क्या इसी को प्यार कहते हैं? इस वीडियो में हम ये जानने की कोशिश कर रहे हैं कि आखिर हमारे दिल का प्यार के साथ क्या कनेक्शन है, क्योंकि हर जगह प्यार का नाम लेते ही Heart का सिंबल दिखाया जाता है। जहां कहीं भी प्यार की बातें होती है वहां दिल अपने आप ही चला आता है। लेकिन जरा आप गौर से देखें तो क्या वाकई में दिल प्यार करने के काबिल है? वेल, हमारा जो ये Heart है, अगर उसके बारे में ध्यान से सोचें कि वो करता क्या है, तो वो ब्लड को पंप करता है और पूरे शरीर तक पहुंचाता है। तो फिर इस ऑर्गन का प्यार के साथ क्या कनेक्शन है? फिर आप कह सकते हैं कि जब भी हम अपने प्रेमी या प्रेमिका को देखते हैं तो हमारे दिल की धड़कनें तेज क्यों हो जाती है? वेल, आप सही हैं, दिल की धड़कनें वाकई तेज हो जाती हैं। तो आइए इस वीडियो में जानते हैं कि Heart का प्यार के साथ क्या कोई कनेक्शन है या फिर यह खामखा ही बदनाम है। वेल, ये तो हम सभी जानते हैं कि हमारे डिसीजन मेकिंग में जो सबसे इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है वो है हमारे Brain का, ना कि Heart का। जब कभी भी हमारे शरीर के अंदर प्यार का एहसास जागता है तो हमारे शरीर के अंदर कुछ खास तरह के हार्मोन्स निकलते हैं और यही हैप्पी हार्मोन्स हमें ज़्यादा खुशनुमा फील कराते हैं। ये हमारा Brain ही है जो किसी भी सूचना को, किसी भी इंफॉर्मेशन को प्रोसेस करता है। कई बार आपने लोगों को ये बोलते हुए सुना होगा कि ये तो पहली नज़र का प्यार है। तो क्या ये पहली नज़र का प्यार वाकई कुछ होता है? वेल, ये तो हम सभी जानते हैं कि हमारा Brain ही जो है वो इंपॉर्टेंट लॉजिकल डिसीजंस लेता है। जी हाँ, प्यार के मामलों में भी Brain ही वो इंपॉर्टेंट बॉडी ऑर्गन है जो इंपॉर्टेंट डिसीजंस लेता है, ना कि आपका दिल। वेल, मुझे लगता है कि ये जवाब सुनने के बाद बहुत सारे लोग सोच में डूब गए होंगे कि खामखा ही हम दिल को इतना बदनाम कर रखें, जबकि सारी समस्या तो हमारे Brain के अंदर है। Brain से निकलने वाले हार्मोन्स ही हमारे Love के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। वेल, ये तो अच्छा है कि हमारे फिल्म मेकर्स, हमारे सिंगर्स और वो सारे लोग जो कला जगत से जुड़े हुए हैं, उन्होंने प्यार के मामले में दिल को आगे रखा है, ना कि दिमाग को। कहीं अगर ऐसा होता तो ज़रा सोचिए फिल्मों के नाम क्या होते।
Hum dil de chuke sanam, इस फ़िल्म का नाम होता हम दिमाग दे चुके सनम। किसी फ़िल्म Dilwale का टाइटल होता दिमाग वाले। किसी फ़िल्म Rehna hai tere dil main का टाइटल होता रहना है तेरे दिमाग में। फ्रेंडशिप पर बनी फ़िल्म दिल चाहता है का टाइटल होता दिमाग चाहता है। यही नहीं, ए दिल है मुश्किल फ़िल्म का टाइटल होता ए दिमाग है मुश्किल। वहीं शाहरुख खान की फ़िल्म दिल से का टाइटल होता दिमाग से। शाहरुख खान की एक और फ़िल्म Dil toh pagal hai का टाइटल होता दिमाग तो पागल है। वेल, ये तो हमने एंटरटेनमेंट पर्पस के लिए कुछ फिल्म्स के टाइटल्स के नाम चेंज कर कर आपके सामने रखे थे, लेकिन इस वीडियो को देखने के बाद आपको ये बात बिल्कुल क्लियर हो गई होगी कि हमारा दिल खामखा ही बदनाम है। ये सारी परेशानियां, ये सारे Love अफेयर्स हमारा दिमाग ही कराता है। तो अगली बार जब आपका दिल तो अगली बार जब आपका दिमाग किसी खास पे आ जाए तो अपने दिमाग से जरूर ये पूछिए, क्या ये सच्चा प्यार है, ना कि अपने दिल से, क्योंकि दिल का काम तो सिर्फ ब्लड को पंप करना है। अगर किसी को देखकर आपके दिल में कुछ कुछ होता है तो इसके लिए आपके अंदर मौजूद Love हार्मोन जिम्मेदार है। ये हार्मोन आपकी प्यार से जुड़ी हुई भावनाओं को उभारने में मददगार होता है। वेल, आखिर इस Love हार्मोन का एक्चुअल नाम है क्या? वेल, इसे Oxytocin हार्मोन कहते हैं। कई बार आपने देखा होगा कि लोग तनावग्रस्त भी हो जाते हैं और अपने साथियों के साथ अच्छा व्यवहार नहीं करते हैं, उनका रिलेशनशिप भी खराब होने लगता है। वेल, इस पे काफ़ी रिसर्च हुए हैं और बताया गया है कि वो सारे लोग जो अपने प्यार में नाकामयाब होते हैं उनके अंदर ये Love हार्मोन यानी कि Oxytocin कम थी। वेल, ये Love हार्मोन यानी कि Oxytocin को आमतौर पर विश्वास के लिए जाना जाता है, लेकिन इसके साथ ही ये लोगों में झूठ बोलने और धोखा देने की प्रवृत्ति को भी पैदा करता है। वेल, Oxytocin ही वो हार्मोन है जो नेचुरल तरीके से एक दूसरे के लिए प्यार को बढ़ाता है और उसे मजबूत करता है। लेकिन हाल ही में जो रिसर्च सामने आए हैं उससे ये पता चलता है कि Oxytocin हार्मोन के कारण लोग अपनों से झूठ बोलकर उन्हें धोखा भी देते हैं। वेल, जिन लोगों को भी लगता है कि उनके अंदर प्यार की थोड़ी कमी हो गई है, वो अपने पार्टनर को जरूर गले लगाएं। गले लगाने से रक्त प्रवाह में Oxytocin के स्तर को बढ़ाया जा सकता है। जी हाँ, अगर आप अपने Love लाइफ में थोड़ी कमी महसूस कर रहे हैं तो अपने पार्टनर को गले जरूर लगाएं।